बॉलीवुड का पाकिस्तानियों के प्रति जो प्रेम देखने को मिलता है या फिर जो आतंकवादियों के प्रति ये एक सिंपैथी पैदा करने की कोशिश करते हैं, ये कहते हैं कि ये बेचारे भटके हुए हैं, इन लोगों को बेचारों को भटका दिया गया है, ये तो पता कुछ जानते ही नहीं है, इस तरीके की बातें ये अपनी मूवीज के अंदर दिखाता आ रहा था और आज भी वही सब चीजें हमें देखने को मिल रही हैं Laal Singh Chaddha मूवी के अंदर। Aamir Khan की चार साल बाद आई एक मूवी या फिर कहूँ ये एक कॉपी है, सस्ती कॉपी है फॉरेस्ट गंप, जो 1994 के अंदर एक हॉलीवुड में एक मूवी आई थी और एक मास्टरपीस की कॉपी है या फिर सस्ती कॉपी, कॉपी भी नहीं कहूंगा, एक सस्ती कॉपी है Laal Singh Chaddha. तकरीबन ये मूवी की जो लेंथ है वो दो घंटे चालीस मिनट के आसपास रखी गई है। खैर, जो फॉरेस्ट गंप जो मूवी है उसके अंदर आप देखने को मिलेगा कि फॉरेस्ट गंप जिसका आईक्यू बहुत कम होता है और वो कैसे अपनी लाइफ में आने वाली प्रॉब्लम्स को हंसते हंसते झेलता है और एक लाइफ का एक खूबसूरत मैसेज हमारे सामने रखती है वो मूवी। बहुत बढ़िया तरीके से उसको रिप्रेजेंट किया गया है। हर सिचुएशन को हमारे सामने जब रखा जाता है तो हम उससे कनेक्ट हो पाते हैं। फॉरेस्ट गंप की बात कर रहा हूं जो 1994 में आई थी, लेकिन Laal Singh Chaddha मूवी में वो सारी चीजें एक तरीके से इतने गंदे तरीके से हमारे सामने रखी हैं, हम कहीं से भी इस पूरी मूवी में Laal Singh Chaddha मूवी से कहीं पर भी हम इससे कनेक्ट ही नहीं हो पाते हैं। और जो कि Aamir Khan का जो कैरेक्टर है Laal Singh Chaddha का, जो जिन्होंने जो एक तरीके से कहेंगे कॉपी है फॉरेस्ट गंप का, फॉरेस्ट गंप जो मूवी आई थी उस कैरेक्टर का, तो ये एकदम इरिटेटिंग है। आप मतलब ढाई घंटे से भी ज्यादा आप बस इरिटेट हो रहे होगे हम्म, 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 ये सुन सुन के, यार इतनी वाहियात तरीके से उसको रिप्रेजेंट किया गया है, मतलब कचरा कर दिया है जो ओरिजिनल मूवी है उसका। मूवी की अगर स्टोरी की अगर हम बात करें तो लाल नाम का एक व्यक्ति जिसकी लाइफ में टर्न एंड ट्विस्ट आते हैं, कैसे वो उन सब चीजों को हैंडल करता है, कैसे अपनी वो लाइफ जीता है, एक जो एक लाइफ का एक लेसन होता है कि भैया हमें बस उस धारा में बह जाना है, हमारे हाथ में ज्यादा कुछ नहीं होता है। तो यहां पर उन सब चीजों को ये मूवी दिखाने की कोशिश करती है। एक्चुअल में वो जब आप एक्सपीरियंस फील करोगे वो ओरिजिनल मूवी में फील करोगे, ऐसा इसके अंदर नहीं हो पाता है। अब यहां पर इस मूवी में जो रियल फुटेज ली गई है भारत के अंदर जो सब चीजें होती हैं, जैसे कि ये मूवी जो शुरुआत होती है इसकी शुरुआत दिखाई जाती है उन्नीस सौ पचहत्तर में जो इमरजेंसी लगाई जाती है उसकी एंडिंग हो जाती है। अब उसकी एंडिंग यानी 1977 से जब एंडिंग होती है यहां से ये मूवी शुरुआत होती है। अब यहां पर जो लाल का करेक्टर है वो बचपन से लेकर जवानी तक कैसे उसने अपनी लाइफ में चीजों को हैंडल किया है। अब जैसे कि इसमें कुछ रियल फुटेज हमें देखने को मिलती हैं, या जैसे फॉर एग्जाम्पल की बाबरी मस्जिद का गिराया जाना, 1984 के अंदर सिख दंगे जो हुए थे, सिख भाइयों को जो मारा गया था, फिर उसके अलावा जो इंदिरा गांधी जी थी उनका असैसिनेशन इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। तो बहुत सारे रियल फुटेज को इसके अंदर हमें दिखाया जाता है, मुंबई बम धमाके इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। तो रियल फुटेज को लेकर इस मूवी में Laal Singh Chaddha के साथ उसकी लाइफ को दिखाया गया है। ये सारी चीजें जो हैं हमें इस मूवी के अंदर देखने को मिलने वाली हैं। अब देखो जो लाल का एक करेक्टर है वो ऑब्वियसली एक मंद बुद्धि इसके अंदर दिखाया गया है। अगर आप फॉरेस्ट गंप आप ओरिजिनल मूवी देखते हैं तो उसमें यहां पर वो मंद बुद्धि नहीं है, उसका आईक्यू कम है, लेकिन वो कैसे अपनी लाइफ को बहुत स्मूथ तरीके से जी लेता है वो हम उससे बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाते हैं। उसमें ऐसा नहीं लगता है कि यार किसी भी व्यक्ति जिसका आईक्यू कम है उसका कोई इसमें मजाक उड़ाया जा रहा है, वैसा नहीं फील होता, लेकिन इसमें ऐसा फील हो जाता है। इसमें एक तरीके से जैसे लाल का जो करेक्टर है वो एकदम पागल सा दिखाया गया है, हर चीज के ऊपर ऐसे रिएक्ट, मतलब रिएक्ट कर, हर बात के बोलने के ऊपर ये सब चीजें करना यार ये बहुत ज्यादा इरिटेटिंग है। अब वो कैसे एक नेशनल चैंपियन बनता है रेसिंग के अंदर, फिर वो आर्मी के अंदर भर्ती हो जाते हैं। फर मतलब यार अब यहां पर वो चीज देखेंगे ना कि आर्मी के अंदर भर्ती होना एक मंद बुद्धि का, यार वो एक तो आप हजम नहीं कर पाओगे। हाँ, अमेरिका के पर्सपेक्टिव में बात करूं तो वहां का अलग माहौल था, उनकी कंडीशंस अलग थी उन लोगों को लेने की। वियतनाम में जो वॉर चल रहा था तो उनको बस वो व्यक्ति भर्ती करने थे, आदमियों को भर्ती करना था ताकि जाके वो जंग लड़ सके। लेकिन भारत के रिस्पेक्टिव में ऐसा कुछ नहीं था, तो वहां पर एक मंद बुद्धि को लेके आना, तो वो सब चीजें ना हजम नहीं होती हैं यहाँ पर। और फिर इस मूवी में Laal Singh Chaddha जब आर्मी के अंदर भर्ती होता है तो इसमें कारगिल युद्ध स्टार्ट हो जाता है। अब Laal Singh Chaddha को आगे भेजा जाता है युद्ध लड़ने के लिए, लड़ाई लड़ने के लिए, तो वहां पर ये पांच लोगों को बचा के लेके आता है और उन पांच लोगों में एक वो आतंकवादी को भी बचा के लेके आ जाता है। अब यहां पर स्टार्ट होता है बॉलीवुड का प्रेम। जो ये आतंकवादी होते हैं उनके प्रति यहां पर उनको एक सिंपैथी के तौर पर दिखाया जाता है, उनके प्रति सिंपैथी पैदा करने की कोशिश की जाती है, ये दिखाने की कोशिश की जाती है ये तो बेचारे भूले भटके लोग थे, इन्होंने तो कुछ नहीं किया है, ये बेचारे आराम से बैठे थे, कोई गया इनके पास और उनके दिमाग में बोला कि देखो ऐसे ऐसे जन्नत जन्नी नसीब होगी तुम लोगों को, जाके लोगों को मार दो, तो ये भटक गए और इन्होंने बंदूकें उठा ली और फिर जो निहत्थे जो लोग हैं, भोले भाले जो लोग हैं, मासूम बच्चे हैं, महिलाएं हैं, व्यक्ति हैं, उनको बस मारना इन्होंने स्टार्ट कर दिया। और अब इन बॉलीवुड वालों की नजर से आप अगर देखें तो अब जहां पर भी जाएं, मतलब अगर आपके सामने कोई आतंकवादी हमला हो रहा है तो किसी व्यक्ति के हाथ में बंदूक है और वो किसी बच्चे को मार रहा है, किसी महिला को मार रहा है, किसी बुजुर्ग को मार रहा है, किसी आम इंसान को मार रहा है, तो आप उसके प्रति घृणा मत लीजिए ना यार, वो भटका हुआ इंसान है भाई, उसने कुछ नहीं किया है, एक्चुअल में करा किया तो किसी और ने, वो तो भूला भटका इंसान है, उसकी क्या गलती है। तो ये है नजरिया बॉलीवुड का आतंकवादियों को दिखाने का। अब यहां पर जो एक व्यक्ति जो बचाया जाता है Aamir Khan के द्वारा, उसका नाम होता है मोहम्मद। अब मोहम्मद सुधर गया इस मूवी में, वो भूला भटका था, अब उसको अपनी सच्चाई पता चल गई, इन सब चीजों में कुछ नहीं रखा है। अब एक मुंबई धमाका इसके अंदर जब दिखाया जाता है, जब कसाब होता है, ताज हमला, ताज होटल के ऊपर जब हमला होता है, तो वहां पर जब कसाब दिखाया जाता है, टीवी के अंदर न्यूज चल रही होती है, तब ये देखता है, उसको गुस्सा आ रहा होता है। अब गुस्सा ये आ रहा होता है कि यार देखो यार इन बेचारों को भटका दिया है, इनका तो कोई मन नहीं था मारने का किसी को, और इनको भटका के भेज दिया मुंबई, इन्होंने तो लोगों को मार लिया, तो उसके अंदर और गुस्सा आ जाता है, देखो इन बेचारों को वैसे ही भटका कर भेजा गया। फिर मतलब हमारी देश की आर्मी इन जैसे कुत्ते हरामखोर आतंकवादियों से लड़ते लड़ते शहीद हो जाती है, वो नहीं दिखाएंगे, वो ग्लोरीफाई ये कभी नहीं करेंगे। ये आतंकवादियों को प्यार से ऐसे दिखाएंगे, ये तो बच्चे हैं, इनके बेचारे का दिमाग इनके पास तो था ही नहीं, ये तो भटक गए, इनकी ये सोच है, ये घटिया मानसिकता है बॉलीवुड वालों की। और Aamir Khan ने वही काम फिर से रिपीट कर दिया है। जैसा Aamir Khan का प्रेम हमें देखने को मिलता है, वो टर्की के प्रति हमें देखने को मिलता है, या फिर हिंदू आस्थाओं के प्रति कटाक्ष करते हुए हमें दिखते हैं, वो फिर से इन चीजों में आते हैं। जैसे इसमें देखने को मिलता है, जैसे सुनने को मिलता है, अरे पूजा पाठ करने से शांति नहीं होती है, उससे मलेरिया फैलता है, जिस तरीके की इसमें बातें हमें सुनने। अरे भाई तुम्हारे जो सोच है वो तुम तक रखो ना, लोगों को क्यों मतलब अपनी जो सोच है धक्के से दे रहे हो, तुम्हारी सोच से किसी को घंटा फर्क नहीं पड़ता है। और ये चीज जनता ने दिखा भी दी है ट्विटर के ऊपर, जो सोशल मीडिया है उनके ऊपर, जैसे इस मूवी को लेकर बायकॉट चला था, लोगों ने वो दिखाया भी है कि यार इस जैसी वाहियात मूवी को देखने का कोई फायदा भी नहीं है। अब आप फॉरेस्ट गंप की मूवी को देखिए, उसमें फॉरेस्ट गंप का जो कैरेक्टर, आप उसकी परफॉर्मेंस को देखिए, आप उसके कायल हो जाएंगे, आप उससे कनेक्ट हो जाएंगे जिस तरीके की परफॉर्मेंस उसमें दी गई है। लेकिन Aamir Khan की जो परफॉर्मेंस इस मूवी में हमें देखने को मिलती है, अरे वो इरिटेट कर देती है हर बात के ऊपर, हम्म हम्म हम्म। अरे भाई बंद करो यार ये सब चीजें। Aamir Khan ने अपनी लाइफ स्पैन के अंदर जितनी मूवीज की हैं उसमें आधी से ज्यादा मूवी तो रीमेक थी या फिर कहूं कॉपी थी। उसके अंदर अब लोगों का कहना है भाई साहब आपने तो नकली तो उतारी है, आप किस बात के मिस्टर परफेक्शनिस्ट बनते हो। देखो भाई साहब मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा जीरो आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देख ली है गलती से भी तो कमेंट कर देना कि आप लोगों को कैसी लगी है। और अब वही हार्डकोर फैन है बॉलीवुड वालों के जो आपको एक करेक्टर दिखाया जाता है, देखिए आप इनकी असलियत कभी नहीं जानते हो। एक चीज याद रखना, ये कभी हीरो नहीं होते हैं। बॉलीवुड का कोई भी एक्टर जो आपको पता नहीं कितना ही ज्यादा पसंद है वो कभी हीरो नहीं होता है। आप उसे कभी गलती से हीरो मान भी मत लेना यार। हीरो का जो एक आप समझने आप किसी को हीरो बोल रहे हैं, लोगों की जिंदगी बीत जाती है वो हीरो पान हीरो सुनने के लिए। शहीद शहीद आजम भगत सिंह, अब्दुल कलाम, ये होते हैं हीरो जिनको हम अपना आइडल मानते हैं, जिनको हम हीरो कह सकते हैं। जो बॉर्डर पे सुरक्षा कर रहे हैं वो होते हैं हीरो। तो एक हीरो जो होता है उसको आप देखेंगे तो अपनी लाइफ बिता देता है वो हीरो कहलवाने के लिए। तो और आप ऐसे जो ये सो कॉल्ड बॉलीवुड एक्टर हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको गुटखा बेचना, जिनका काम यही होता है गुटखा बेच देना, या फिर उनका एक दोगला करेक्टर होता है, आप उसमें मत बह जाना यार। तो इन सब चीजों को आपको ध्यान में रखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। और वैसे देखा जाए तो जनता की बहुत सारी समझ अब हमारे सामने भी आने लगी है, उनको समझ लिया है ये जो बॉलीवुड वाले हैं सिर्फ और सिर्फ अपनी मूवीज को चलाने के लिए हर एक पैंतरा अपनाएंगे और एक अपनी एक घटिया मानसिकता है ये आप लोगों को दिखाएंगे, प्रोपोगंडा है वो ये फैलाने की कोशिश करेंगे। और आज वही हाल हो रहा है जहां पर फर्स्ट डे इस मूवी ने सिर्फ और सिर्फ बारह करोड़ ही कमाए हैं। जिस तरीके की इस मूवी में हमें थिएटर्स देखने को मिले हैं बिल्कुल खाली थे, कहीं कहीं पर फिर तो शो कैंसिल होते होते बचे हैं इस मूवी के। तो यहां पर दिखा दिया जनता ने कि भैया अब नहीं चलोगे।
आज आपको जनता की सुननी पड़ेगी, या तो अपने अंदर सुधार कर लो वरना आने वाले टाइम में तुम बिल्कुल ही खत्म हो जाओगे। खैर मैं तुम्हें इस मूवी को बिल्कुल भी देखने के लिए रिकमेंडेड नहीं करूंगा। देखनी है तो जाके फॉरेस्ट गंप मूवी देखो, बहुत बढ़िया मूवी है, एक मास्टरपीस है, आप उससे कनेक्ट होंगे, आप उसकी स्टोरी देखिए, आप उसका करेक्टर का डेवलपमेंट देखिए, आप उसमें देखेंगे कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस की गई है, आप कायल हो जाओगे यार परफॉर्मेंस के। टॉम हैंक के द्वारा जो परफॉर्मेंस की गई है इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस है यार। तो मेरी तरफ से तो भाई जीरो ही है। अगर आप लोगों ने देखी है तो कमेंट कर देना और बिल्कुल भी मत पैसे बर्बाद करना इस मूवी के ऊपर। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।